ये कहानी है एक छोटे से गाँव में रहने वाली एक मामूली से लड़के की, जो सिर्फ और सिर्फ दसवीं कक्षा तक पढ़ा हुआ था। तो शहर निकल जाता है गाँव से कि कुछ कमाएगा और अपने फैमिली के लिए कुछ कर पाएगा। शहर पहुँचता है, कुछ पता तो था नहीं, पेपर में एक विज्ञापन देखता है, जिस विज्ञापन में एक ऑफिस असिस्टेंट की ज़रूरत थी, तो अप्लाई कर देता है। अप्लाई करने के बाद डरते डरते इंटरव्यू के स्थान पर पहुँच जाता है। देखता है बहुत लंबी लाइन लगी हुई है। जब उसकी बारी आती है तो काफ़ी सारे इंटरव्यूअर्स बैठे होते हैं और उससे कई प्रकार के क्वेश्चन कर रहे होते हैं, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, क्या आपको आता है। खैर लास्ट में एक इंटरव्यूअर उससे पूछता है कि आपकी ईमेल आईडी बता दीजिए। तो लड़का डर जाता है क्योंकि उसको ईमेल आईडी के बारे में मालूम नहीं होता है, वो जानता नहीं ईमेल आईडी क्या होता है। तो इंटरव्यूअर कहता है आप किस दुनिया में जी रहे हो आज, कि आज की टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ चुकी है और आपके पास एक ईमेल आईडी नहीं है, क्या होगा आपका। उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। बाहर निकलता है, जेब में हाथ डालता है तो देखता है उसके पास दो सौ रुपये है। तो दो सौ रुपये से एप्पल खरीदता है और उन शहर की गलियों में एप्पल बेचने के लिए निकल पड़ता है। शाम तक सत्तर रुपये का उसे प्रॉफिट हो जाता है। अब उसके पास दो सौ सत्तर रुपये आ जाते हैं। तो उसको लगता है ये काम तो बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ा आ रहा है इसमें। तो बस अगले दिन भी दो सौ सत्तर रुपये लेकर कुछ एप्पल्स खरीदता है और फिर उसको प्रॉफिट में बेचता चला जाता है। धीरे धीरे उसका बिजनेस बन जाता है, मंडी में उसकी दुकानें लगने लगती हैं और बिजनेस ग्रो होता है। अब एक के बजाय दो, दो के बजाय तीन, चार, पाँच, ऐसे सात आठ दुकानें उसकी शहरों में भिन्न भिन्न स्थानों पर खुल जाती हैं। तो गांव पहुंच जाता है, गांव जाकर सबको सुनाता है कि कैसे हमारा क्या बिजनेस शहर में चल रहा है और, और जो है सबको ऑफर करता है कि अगर कोई मेरा सहयोगी बनना चाहे तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो सात आठ लोग और उसके साथ जुड़ जाते हैं और वो सब मेहनत करके और भी दूसरे शहरों में अपनी फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की शॉप खोलते हैं। तो ये बात मीडिया तक पहुंच जाती कि गांव का दसवीं कक्षा का पास बच्चा शहर में आके इतना बड़ा बिजनेसमैन बन चुका है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का। तो उसके बहुत सारे इंटरव्यूज़ होने लगते हैं। तो एक, एक इंटरव्यू लेने के लिए एक रिपोर्टर, मीडिया रिपोर्टर पहुंच जाता है। तो उससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है, प्रश्न पूछता है कि आपने कैसे संघर्ष किया, क्या क्या आपने किया जीवन में, क्या आपने सीखा। अंत में कहता है कि सर आपकी ईमेल आईडी आप मुझे बता देंगे तो मैं आपको ये इंटरव्यू मेल कर दूंगा। तो वो व्यक्ति बिजनेसमैन कहता है जी मेरे पास तो ईमेल आईडी नहीं है। तो वो पूछता है कि आप इतने बड़े बिजनेसमैन हैं और आपके पास ईमेल आईडी नहीं है।
तो उस व्यक्ति का जवाब सुनिएगा बहुत गौर से। व्यक्ति कहता है, अगर आज मेरे पास ईमेल आईडी होती तो मैं इतना बड़ा बिजनेसमैन नहीं होता। दोस्तों, ये बहुत ही प्रेरणादायक कहानी है कि हम आज पता नहीं क्या पाने के पीछे भाग रहे हैं, भाग दौड़ कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी के साथ अपने को अपडेट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में हमारे अंदर जो विशेषताएं हैं हम उन्हें भूल जाते हैं और दूसरों को कॉपी करने लग जाते हैं। अगर हम अपनी विशेषताओं को देखते हुए कोई कार्य करते हैं तो उसमें आपकी असफलता हो ही नहीं सकती है।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।